नमस्कार बच्चों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैप वर्क में हमें बिल्कुल सटिक मार्क मिलते हैं क्योंकि यह फैक्चुल पॉइंट होता है तो अगर आप मैप पर अपना कॉंसेप्ट क्लियर रखते हैं तो एक्जाम में आपको पूरे के पूरे नंबर मिलने वाले हैं इसलिए आप मैप वर्क देखने के लिए और मैप को समझने के लिए हमारे चैनल पर बने रही है तो चलिए सुरू करते हैं आज का मैप और आज का मैप है पार्ट 3 भारत में राष्टवाद क्लास 10 का है और यह बोर्ड एक्जाम में पूछा जाता है काफी important सवाल है य लेकिन हमें जो चैप्टर के अनुसार देखना है वह कुछ important जगों को ही देखना है और उन जगों पर हम अपना concept बिल्कुल clear रखेंगे ताकि हम कहीं कोई गड़बडी न करें तो यहां तीन अस्थल दिये गये हैं सबसे पहले है यहां कोलकाता जो कि उस समय कलकत्ता का हल लेकिन कलकत्ता में सितंबर उनिस्ष्व 20 में हुआ था और नागपूर में दिसंबर उनिस्ष्व 20 में हुआ था और यह चीज बार बार बच्चे यह भूल करते हैं इसलिए हमें याद रखना है कि PowerPoint में कांगरेस का अधिवेशन दो जगह हुआ था पहला कलकत्ता और δूस नागपूर तो हमें यादियाह रखना है कि सितंबर 1920 में कलकता में कांग्रेस का दिवेशन हुआ था और दिसंबर 1920 में नागपूर में कांग्रेस का दिवेशन हुआ था नेक्स्ट है मदरास और यह बहुत बार पुछता है कि मदरास में कांग्रेस का दिवेशन कब हुआ था तो 1927 में हम याद रखेंगे कि मदरास में 1927 में कांग्रेस का दिवेशन हुआ था आज हम लोग मदरास को चेन्नई के नाम से जानते हैं और यह पहले मदरास कहलाता था तो हमने आज देखा कलकत्ता, नागपूर और मद्रास कलकत्ता में सितंबर 1920 में, नागपूर में दिसंबर 1920 में और मद्रास में 1927 में कांग्रेस का अधिवेशन वाय या तीन पॉइंट आप कांग्रेस के अधिवेशन में याद रखेगा या बिल्कुल परिक्षा में आने वाला प्रस्ण है और इसमें आपको पूरे के पूरे मार्स मिलेंगे तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए नित्य आपको एक मैप वर्क दिया जाएगा और जो कि आपके परिच्छा में आपके अंक को पुर्णता प्रदान करेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यबाद